Hi Kolkata Knight Riders family. So आज हम बात करने वाले हैं कोलकाता की टीम, जो कोलकाता की टीम दो बार कप जीत चुकी है, टू टाइम्स विनर्स। हमें और कप लाना चाहिए हमारे ईडन गार्डन्स के घर पे। और अभी फ़िलहाल ऑक्शनिंग चालू होने वाली है बारह तेरह को, और ऐसी टीम बनानी है कि सब टीम देख के ही घबरा जाए मैच खेलने के लिए। जैसे मुंबई इंडियंस का दबाव रहा है अभी पिछले कुछ सालों से, मुंबई टीम ही जानी जाती है। तो अभी इस बार कोलकाता की टीम होनी चाहिए जो नाम सुनते ही सब अपोनेंट्स कहने लगे कि ये क्या ज़बरदस्त टीम है। तो पहले कोलकाता के जो रिटेंशन प्लेयर्स हैं, जो चार प्लेयर्स हैं, उन, उनकी बात करते हैं पहले। तो पहले तो चार प्लेयर जो रिटेंश रिटेंशन होके आए हैं वो है रसल, वेंकटेश अय्यर, वरुण और हमारे लेजेंडरी प्लेयर सुनील नारायण, जो कोलकाता के बैकबोन रहे हैं कुछ सालों से। कुछ सालों से क्या, जब से टीम में आए हैं तो सुनील नारायण ही है। तो रसल जो है वो फॉर्म में नहीं रहते हैं, कुछ साल रहते हैं, कुछ सीज़न नहीं रहते हैं, बट सुनील नारायण जो है हमेशा, हमारा जो नारायण फैक्टर है वो हमेशा काम करता है हमारे टीम के लिए। तो आप बात करते हैं ओपनिंग बैट्समैन, या तो बात करते हैं पूरी टीम की। तो पहले हम ले रहेंगे अपना वेंकी, जो वेंकटेश अय्यर, जो पिछले सीज़न पूरे धमाकेदार बल्लेबाजी कर चुके हैं। वेंकटेश भाई वो आएंगे opening batsman, left handed batsman है, धमाकेदार प्लेयर है, निडर होकर खेलते हैं। तो उनके साथ अगर ओपनिंग में जो मैंने सोचा है, अगर फैफ आ जाएंगे तो और भी मज़ा आ जाएगा पावर प्ले में, या तो अगर वार्नर मिल जाएंगे तो भी चलेगा। फैफ नहीं तो वार्नर नहीं, वार्नर नहीं तो डिकॉक भी है जो as a wicket keeper batsman भी काम कर सकते हैं टीम के लिए। अगर डिकॉक नहीं खेल रहे तो सैम बिलिंग्स का भी ऑप्शन आ जाता है, जो ओवरसीज़ बैट बैट्समैन है, जो विकेट कीपर भी है। तो सैम बिलिंग्स वो भी नहीं मिलते अगर ऑक्शनिंग में हमको, तो बेयरस्टो का भी ऑप्शनिंग ऑप्शन यहाँ पे, जो विकेट कीपर भी विकेट कीपिंग भी कर सकते हैं और पावर प्ले में बड़े अच्छे शॉट्स लगा सकते हैं वेंकटेश के साथ। यहाँ पे तो गिल चला, गिल तो जा चुके हैं भाई, अपनी करण अर्जुन की जोड़ी ख़त्म हो चुकी है, जो वेंकी भाई और गिल खेला करते थे, ज़बरदस्त बैटिंग हुआ करती थी। तो ये लोग हो गए इधर ओपनिंग में, ये स्लॉट है हमारा। तो ज़्यादा पैसे भी नहीं है कोलकाता के टीम के पास, 48 करोड़ है, उसमें ये सब निपटाना पड़ेगा अभी भाई। तो फिर आएगा फिर अपने इंडियन बल्लेबाजों को उठाने के बारी। अगर मनीष पांडे आ जाते हैं, जो एक दफ़ा मनीष पांडे के लिए पूरी जान लगाई गई थी ऑक्शनिंग में, लेकिन एज अ कैप्टन वो उनको चुनना था, लेकिन बाय मिस बाय कुछ मिस कैलकुलेशंस की वजह से वो टीम से बाहर ही हो गए थे। पूरी कोलकाता फ्रेंचाइज ने मिस किया उन्हें और सनराइजर्स हैदराबाद के लिए खेलते हुए उतने ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दे पाए, क्योंकि उन्हें भी अंदर दिल में कोलकाता ही बसा हुआ है शायद। तो अभी वापस उन्हें पर्पल और गोल्ड में खेलने के मौके देंगे तो एज अ कैप्टन भी मैं रेकमेंड करना चाहूँगा मनीष पांडे को इधर। या तो अगर वार्नर आते हैं तो वार्नर को एज अ कैप्टन रिकमेंड करना चाहूँगा। और अगर मनीष पांडे नहीं मिलते हैं तो इधर श्रेयस अय्यर का भी अच्छा ऑप्शन है। श्रेयस भाई जो अभी ऑक्शनिंग में मिलेंगे वो भी एज अ कैप्टन मटेरियल है टीम के लिए। As a right hand batsman है, धमाकेदार खेलते हैं, तो उन पे भी इन्वेस्ट करने में कोई मतलब ज़्यादा तकलीफ़ वाली बात नहीं है। और यहाँ पे और खिला सकते हैं हम ईशान भाई को, ईशान किशन को खिला सकते हैं, थोड़ा निडर होके खेलते हैं और एज अ विकेट कीपर भी हमको मिल सकते हैं ईशान किशन। या तो हमारे नीतीश भाई हैं, नीतीश राणा को उठा सकते हैं भाई। नीतीश राणा भी लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, उनको भी फ्लेक्सिबल है, वो कहीं पे भी खेल सकते हैं, मिडिल में, ओपनिंग में। अगर यहाँ पे नीतीश मिल जाते हैं तो ओपनिंग में डाल सकते हैं, सैम बिलिंग्स मिल जाते हैं तो उनको भी, वो भी फ्लेक्सिबल है ओपनिंग मिडिल में। फिर आ जाते हैं हम नीतीश राणा और फिफ्थ पे हम खिला सकते हैं अगर शाहरुख खान मिल जाए हमारे टीम में, दो दो शाहरुख खान हो जाएगी, दो की ताकत हो जाएगी, मिडिल ऑर्डर स्ट्रांग हो जाएगा। और भी अगर इंडियन प्लेयर आ जाए तो ज़बरदस्त तरीके का स्ट्रांग होल्ड पोजीशन आ जाएगा। हम अब्दुल समद को भी ले सकते थे, लेकिन सनराइजर्स ने रिटेन करके रखा है भाई उनको। इंडियन मिडिल ऑर्डर्स का होना बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है टीम में, और शाहरुख खान ऐसे प्लेयर हैं जो गेम चेंज कर सकते हैं भाई, बड़े बड़े शॉट्स लगाते हैं वो भी। और शाहरुख खान को ले सकते हैं इधर। फिर आते हैं हमारे Andre the giant, Andre Russell, जो है हमारी टीम की आन बान शान, जो बोलते हैं आकाश चोपड़ा जी, आंद्रे अंदर गेंद बाहर, बड़े हिटर हैं, उन पे इस साल बहुत भरोसा है, बहुत उम्मीदें लेके बैठे हैं भाई नारायण और, और रसल पे। और हमारे लेजेंडरी प्लेयर सुनील नारायण है, जो बल्ले से, अपनी गेंद से, अपनी मुस्कान से सभी का दिल जीत लेते हैं। सुनील भाई सुनील भाई के बाद मैं चाहूँगा कि टीम में आए और एक स्पिनर ऑलराउंडर जो कृणाल पांड्या अच्छा काम कर सकते हैं। हालांकि इनका बिहेवियर थोड़ा बंद, मतलब हम ठीक है एडजस्ट कर लेंगे भाई।
कृणाल पांड्या आ सकते हैं, फिर है हमारे वरुण चक्रवर्ती। वरुण चक्रवर्ती, जो बहुत ही इकोनॉमिकल बॉलर हैं। बहुत मज़ा आएगा इनकी बॉलिंग में। कि कम रन देते हैं, वो अच्छी बात है। कभी कभार दे देते हैं रन, कोई बात नहीं, एडजस्ट कर लेंगे। फिर आते हैं पेसर्स पे। पेसर्स पे मैं चाहूँगा कि पहले तो बोल्ट या फिर रबाड़ा पे लगाया जाए बोली। अगर ये मिलते हैं अच्छे दाम पे तो ठीक है, नहीं तो है भाई हमारे वही प्लेयर्स पुराने कमिंस और फर्गू अपने मुस्टेक मैन हैं। और आखिरी प्लेयर मैं चाहूँगा अपना इंडियन पेसर्स ही हो, डेफिनेटली वही होगा। या तो टी नटराजन पे लगाया जाए, या तो भाई आवेश खान पे लगाया जाए कि बहुत ही ज़बरदस्त पेसर है, बहुत तेज़ गेंद सड़ते हैं। और या तो फिर शार्दुल भाई जो ये भी ऑलराउंडर या तो लॉर्ड कहते हैं इनको, गेम चेंजर है। तो यही होगी टीम भाई। और कैप्टन अगर मिलते हैं मनीष भाई तो मनीष भाई होंगे, या फिर वार्नर आते हैं तो वार्नर होंगे, या तो अगर कोई भी नहीं आ रहा है तो भाई हमें आंद्रे द रसल है एज ए कैप्टन निभाने के लिए, अगर वो फिट होते हैं सभी मैच में। नहीं तो हम as a new captain Venkatesh Iyer को भी मौका दे सकते हैं, देखेंगे क्या होगा। तो यही है हमारी टीम, अभिषेक नायर भाई और वेंकी मैसूर जी। ये टीम अच्छी लगी तो देखें, कंसिडर कीजिएगा ऑक्शनिंग में। और we are eagerly waiting to meet you. मुझे लगता है पसंद आएगी टीम आपको।